मिशन शिक्षन सम्वाद परिवार की और से एंगलिश ग्रामर की क्लास में एक बार पुना वेलकम चिल्रून आर टॉपिक फो तोड़ेस लर्निंग इस दे वर्ड यानि की क्रिया आर्थात काम वाले शब्द जैसे की प्ले, रान, स्टॉप, इट, ड्रिंक, एट, सिर्ड, आएए समझते हैं वर्ब क्या है A verb is a word which denotes action यानि की क्रिया शब्द काम वाले शब्द हैं बच्चों ये actions हमारे physical जैसे की play, read, write, come, go और mental जैसे की want, like, think, imagine, love, etc. हो सकते हैं और वर्ब में आपके आता है what a subject does यानि की करता क्या कर रहा है Verb also tells existence यानि की a state of being अर्थात मौझूद की जैसे India is a rich land We were naughty children once The verb also shows position with the help of has, have, etc. जैसे की I have two eyes, we have two hands, etc. Children always remember that the verb is the most important part of a sentence अर्थात क्रिया शब्द के बिना आपका वाक्य संभव नहीं है एक single, एक अकेला क्रिया शब्द, एक single verb भी एक complete sentence का निर्मान कर सकता है For example, run तो बच्चों, यह थी क्रिया पर चर्चा यहां आपको एक चोटी सी स्टोरी दी गई है Enjoy the story और हाँ, इस में से वर्ब शब्चाटना न भूलियेगा You can check your answers from the given answer sheet Thank you Thank you